फ्रेंड्स मैंने वीडियो तो एक ही पार्ट में बनाई थी लेकिन एक काफ़ी लंबी हो गई इसलिए मैंने दो पार्ट में डिवाइट करती हैं तो जिल लोगों ने अभी तक एपार्ट नहीं देखा है वो जागर के पहले एपार्ट देख लें फिर उसके बाद ये पार्ट को देखें और इसमें तीसरा लक्ष रखा गया था कि उत्पादन और रोजगार हैं उनको हमें बढ़ाना है अगर ये बढ़ेंगे तब हमारे की ओईये और तो दो दो रूब से चला आरा था इसमें भी आर्ट निरवरता को रखा गया कि कि हमें आत्म निर्वर होना पड़ेगा और इसी तरह दोस्तो समाजिक न्याई की बात की गई और इसमें साथ में दोस्तो इसमें उर्जा सरक्षड की बात की गई और इसमें नॉन ट्रेडिशनल एनर्जी सोर्सिस हैं उनको बढ़ाने की बात की गई इसमें पहले बार जो द नोन ट्रेडिशनल एनर्जी सोर्चिस हैं उनको बढ़ाने के बाद की गई फास्स टाइम दोस्तों इसलिए साथ में पंचबर्ची योजना इंपर्टेंट हो जाती है और इसमें लक्ष रखा गया था फाइब परसेंट लेकिन हम लोगों ने अचीब किया सिक्स परसेंट त तो यह भी आंस सिक्ता दोस्तों सफल रही क्योंकि इसमें और जो हमारे जैसे की गरी भी हटाओ और उत्पादन इस जीज़े नहीं वड़ पाई थी समाजिक नहीं आएं आज भी समाजिक नहीं बहुत बड़ा मुद्दा है दोस्तों तो यह सारी योजना यह आंसी रूप देखने को मिलेगा आपको जो साथ मीं पंचवरसी उसना उननेस्तो नभ्य में खतम हुई थी लेकिन आठ मीं पंचवरसी उसना कभी स्टाट की गई उननेस्तो बानमें में यह दो साल का gap क्यों आया अब मैं यहाँ पर आपको एक story सुना देऊं दोस्तों दो साल का gap इसलिए आया क्योंकि इसी समय हमारे देश में कई सारे आर्थिक संकर चल ले थे इसी समय हमने bird bank से loan लिया था और हमें bird bank से loan लेने के लिए अपना सोना तक गिर्मी रखना बढ़ाता दोस्तों इसी समय हमने अपना सोना अधिर सारा सोना गिर्मी रख करके रुपए लिया था गौवर्मेंट के पास इतना पैसा नहीं था कि वो बजट का आवंटन कर सकें तो इस समय क्या आर्थी समस्यां बहुत जादा चल लाई थी के उधारी करण की प्रिक्रिया यहां इसे ही 1990 से ही स्टार्ट हुई ओके तो इसी समय में जब गौवर्मेंट के पास पैसा नहीं था तो बजट का आवंटन नहीं कर सकती थी तो इसलिए दो साल के लिए जो पंच वर्षी योजना थी वो इस्तगित कर दी गई पंच संसादार साफ के बाता है हमारी पास जन संक्या इस आप लोग जानते हैं कि बहुत जाता है जन शंक्या हो ने करक वो आपि समझ सकते हैं दोस्तों क्योंकि हम लोग के जो दादी लोग हैं वो लोग एक आसिरवाद देती हैं दोस्तों दूदो ना पूदो फोलो तो इसका मसलब यही होता है तो दूदो ना पूदो फोलो यही तो सबसे पहले आसिरवाद मिलता है तो लोग कहते हैं हम आसिरवाद जब बुजर्गों का आसि आशिरबाद दिया जाता है जो बुजुर्ब महिलाएं होती है या दाधीर के टाइम की जो महिलाएं होती है वो कहते हैं दूदो ना वो तो फलो ओके अब दोस्तों जो आठमी पंचवर्शी योजना थी वो किस मॉडल पर आधारी थी वो जॉन डबलू जो मूलर से वो उनक देश रखा गया था कि जो सताब्दी है उसके अंद्र तक यह बात को बहुत बिसेज ध्यान रखना है कि सताब्दी के अंद्र पूर्ड रोजगार का मतलब क्या है पूर्ड रोजगार का मतलब दोस्तों यहां पर आप लोग यहां पर कन्फ्यूज हो जाते होंगे कि हमार पूड़ पूडन तो पूड़ रोजगार का मतलब है कि इन 100 लोगों में से अगर 80 लोग इच्छुक हैं 80 लोग इच्छुक हैं 80 लोग इच्छुक हैं कि हमें रोजगार चाहिए लेकिन 20 लोग हैं वो कहा रहे हैं हमें रोजगार नहीं चाहिए तो अगर हम इन 20 लोगों के लिए रोजगार उपलब्द करा देते हैं, तो इसी के लिए पूड रोजगार कहते हैं, यानि कि इसका मतलब यह नहीं है कि, जो लोग, 20 लोग अगर कहा रहे हैं कि हमें रोजगार नहीं चाहिए हमें काम नहीं करना है, हम इने भी जवरदस्ती रोजगार दे रहे हैं, तो यह 100 लूगों के लिए उपलफ्ध कराई तो दोस्तों वो आइगा पूड रोजगार में लेकिन यह 100 लोग हैं यह कहते हैं कि दो के हमें से देदिते हैं थो वो पूड रोजगार में आते हैं चाहे वो 50 परसेंट हो 60 understandable 110 वी 100 परसेंट सकते हैं तो पूड रोजगार का मतलब क्या है आप इसमें जन्संक्या नियंतरन की बात की इस समय वहाइक जादा बढ़ गई थी दोस्तों क्योंकि हमारे पास जनसंग यतनी जाज़ा तीजी से बढ़ रही थी लेकिन हमारे पास land लेंड तो पराबरी है अब हमारे जो भारत का आपका कुभल है वो तो नहीं बढ़ रहा है ना किसी छित तड़ तो हमारे उतना है उसमें लि मिटिस्टस आ है हम tecnología बढ़ा सकते हैं अगर हमारे पास सो योखड़ा जमेन हैं हमारे भारत के पास तो वह सो कितने भी मसीनों को उपयोग कर लें कितने भी रसाइन और उब्रक का यूज कर लें हम एक लिमिट सक ही उत्पादन बढ़ा सकते हैं दोस्तों के और इसमें पंचवर्शी उसमें बहुत इंपोर्डेंट बात की थी प्री एजुगेशन यानि कि प्रात्मी सिक्चा जो प्रा प्राइमरी एजुगेशन के साथ में एक बहुत मैत्पूर बात की थी कि 15 से 35 आयू बर्ग के जो बीज के लोग हैं दोस्तों उन में दोस्तों निरक्षड़ता उन्मूलन करना है इस निरक्षड़ता उन्मूलन का क्या मतलब है कि लोगों के पास डिग्री या डिप्लोमा लोग पास हो ना हो लेकिन एटलिस्ट पढ़ सकें और लिख सकें दोस्तों तो इसी के लिए निरक्षड़ता उन्मूलन का क्योंकि दोस्तों अगर कोई पढ़ सकता है लिख सकता है तो क्या होगा दोस्तों इससे देश का विकास होगा उसे योजनाओं के बारें पता होग तो देश में सकरात्मक भागेदारी दे सकता है वो और चीजे दोस्तों पढ़ सकता है जिससे उसका जो माइड होगा वो अप्रोच होगा वो अच्छा होगा इसलिए इसमें बात कीगी थी कि कम से कम हमें 15 से 25 साल के बीच के जो लोग हैं उनमें निरक्षड़ता उनमूलन कर कि हम साक्षर बोलेंगे अगर कोई भी बेक्ति जो पढ़ सकता है लिख सकता है हम उसे साक्षर बोलेंगे तो साक्षर का मतलब यही है साक्षर का मतलब यही होता है कि किसी के पास डिग्री डिप्लोमा है तो हम उसे साक्षर बोलेंगे तो आपको अगर साक्षरता का मतलब वैसे आए तो आप confused नहीं होने हैं अगर आंसर राइटिंग में करते हैं तो साक्षर का साक्षर तक उपियोग आप राइट वे में कर पाएंगे जिस्ते हैं आपके नंबर उस तो इंक्रीज होंगे क्या होता है हमें बेक्ति के बेक्तित का पता चलता है अब देखिए इसमे आत्मिर्वर तक ही बात किए कि हम दूसरी के पर कब तक डिपेंडेंट रहेंगे तो इसमें बात किए की खाद पदारते हैं उनमें हमें आत्मिर्वर होना पड़ेगा और इसमें जो लक्स रखा गया था 5.6% लेकिन हम लोगों ने अचीब किया 6.68% ओके तो यह लगवक म दूसरा इसका टाइम पीरियड था 1997 से लेकर के 2000 के बीच में दूस्तों अब इसमें तीब्र आर्थी सम्रद्वी की बात किए कि हमें आप देश का विकास तीब्र गती से करना हुगा आर्थी सम्रद्वी है उसे तीब्र गती से बढ़ानी होगी दूस्तों और जीवन इस स्क्रादेटर के बाध कि जीवन इस तर दोस्तों जब उठेगा तभी तो मरे इसका विकास होगा ओगे आप इसमें बन्यादी सिवाओं को बढ़ानी की बात कीए इस अभी तक पहुचम टाइक घर है दोस्तों इसमें इसमें घर को भी सामिल आ गया है कि एटलिस लोगों के पास एक दूरो मेसे हो जो सबी मुसम में जिससे वो आराम से रह सकें और बच्चों में पूसर आहरें वो उचित्मातराम मिल सकें क्योंकि हम गयते हैं ऽसलोंस सल्कों से जोडना, बहुत महतमोद बात है साथ में दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें PDS सिस्टम को स्टार्ट करने की बात की गई ति इसमें बहुत इंपोर्टेंट बात की गई थी राज को सिस्टम करने की बात की गई तो इसका मतलब है जो रुपए है जो पैसे है जो बजट है उसका जो खर्स हो रहा है वो उसका खर्स जादा हो रहा है वो खर्स हो रहा है निवेस नहीं हो रहा है दो बड़ होते हैं दोस्तों यह होता है निवेस और दूसरा होता है खर् किसी भूमी को खरीद लेते हैं या फिर आप बाइक खरीद लेते हैं पैसे से या कोई भी बस्तू खरीदते हैं तो उसके लिए निवेस होते हैं लेकिन आप क्या खर्स कौन सा होगा आप गया दोस्तों आपने मुवी देख ली दा करके आप गया आपने ऐसी कोई भी सर्वि के लिए खतरनाव होता है यानि कि जो भी पैसा है उसका उप्होग हो रहा है तो इसलिए कहा गया था कि राजस्वगाट है वो हमें कम करना है लक्स रखा था अपना और साथ में इसमें लक्स रखे गए थे उस तो समाजिक ने आए और संता है उनके साथ मैं आर्थी विकास हमको करना है जनसंक्या को कम करने की बात की गई नेंतर करने के बात की गई दोस्तों जो पहले भी की गई आज भी किसारी है और नेंतर करती रहेंगे दोस्तों हम लोग अब इसमें देखिए किर्सी और गिरामीड विकास हैं दोस्तों उसको पर विकास करते हैं क्योंकि मान लेते हैं हमने जो दस सिटी हैं दूस्तों और हमारे पास एक हजार गाउं हैं अगर हमें इन दस सिटी को दूस्तों डबलब कर देते हैं लेकिन इनका नहीं करते हैं तो यहां के लोग क्या करेंगे इन 10 स्टर्टिम आना इस्टार्ट कर देगे से होगा जादस जादस जन सग्या का पाटिसिपेट कर सकती है जब इसमें स्तिर्यों की भागेदारी हो अगर महिलाओं की भी भागेदारी होगी तब हम अपने जो लोगों की जादस जादा भागेदारी सुनस्चित कर सकते हैं क्योंकि आप लोग जानते हैं दोस्तो सकते हैं और साथ में सब्सक्राइब की बात की आप लोग जानते हैं देखिए पहले फूर सेफिटी की बात की जा रही थी तो अब जब सेफ हो गया तब बोले कि अब गौवर्मेंट बोली अब हमें सेक्योर होना है वाई सिक्योरिटी हमें चाहिए न की हमें जो भी उत्पा पूरता सपल नहीं रही दोस्तों अब देखें हम नेक्स्ट हमारी जो पंच वर्सी उजना है उसको देखते हैं दसमी पंच वर्सी उजना ये 2002 से लेकर के 2007 के बीच में ये चलाई गी थी दोस्तों इसका टाइम पिरिट था इस समय जो पीम थे वो अटल जी थे दोस्तों और अर्थ विबस्ता में दोस्तों जो सुधारुक्त थे वो चरम अबस्ता में थे अपने इस समय सारी जैसे कि बिकेंद्री करण को बहुत बढ़ाया असारत है और पीपीटी मॉडल पर भी काम किया जाने लगाता है स्टार्ट कर दिया गया था दोस्तों और इसमें आगात औ निर्गत को दोस्तों बढ़ाया गया साथ में इसमें जो दोस्तों एक लक्ष रखा गया था कि ब्रद्धी हमें वो 7.7% अचीव कर दिया साथ में इसमें दोस्तों समान चेत्रिये डवलमेंट की बाद की गई ऐसा नहीं है कि एक चेत्र जैसे कि हम भारत को अगर तीन चार खितरों में बाट जासे कि उत्तर पूरा पच्चे मार्ट दोस्तों सब्स में काइए टा कि सभी चित्रों में समान विकास हूंए याण कि गिरामिर और दोस्तों इसमें देखिए ए त्री मुखी कारीकरम नीति को अपनाए गया। इसका क्या मतलब है जैसे कि इसमें एक किर्सी चेत्र को अपनाए गया। तो और शेतरों को भी बात की गई और जिन लोगों के लिए इसमें देखिए दूस्तों जो अजरी दस्मी पंच वर्षी उसना है इसमें एक बहुत महत्पुड बात की गई थी धी दूस्तों कि जिन जोगों के लिए कहता है उनके दिटीरit पूरक कारीगरम चलाएगाarnos बीची इसलिए जो पंच बड़सी होजनाय चलाई जा रही थी उससे उन लोगों के लिए अगर डाब नहीं हुआ तो इसमें पूरक कारीगरम उन लोगों के लिए चलाए गया और इसमें लक्ष रखा गया था कि 8% का लेकिन हम लोगों ने अचीब किया 7.7% हम लोगों ने जितना लक्ष रखा उससे कम प्राप्त गिया लेकिन अभी तक का सबसे हायस था दोस्तों तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि जो दसमी पंच बड़सी होजना थी इसमें हमने अभी तक के जितना था वो सबसे हायस प्राप्त गिया लेकिन जो हमने जितना लक्ष रखा था उससे कम प्राप्त किया था ओके अब हम लोग बात करते हैं ग्यार्वी पंच वर्षी होजना यह दो हजार सास ते ले करके 2012 के बीस में दोस्तों चली थी और इसमें समावेसी विकास के बात की बहुत इंपोर्टेंट बात है और इसमें 26 सुचकंक बनाए गया जो गरीबी स्वास सिक्षा महिलाओं और बच्चो और परियावरण के दोस्तों को क्या उनके विकास को दर्सादे थे कि उनमें क्या सा पिरुग्रेस हो रहा है तो 26 सुचकंक बनाए गया दोस्तों के और इसमें उच्चु गुडबत्ता पुरण पर रोजगार लख्च का मतलब क्या है जैसे कि कोई Master degree किया हुआ है किसी के पाद Master degree है अब यह असा नहीं है वह भट्टों पर काम कर रहा है यह तो गुड़पत्ता कोड़ रोजगार का मतलब यह ही है अगर कोई Master degree किया हुआ है तो उसके शमता के अनुसार उसके दूस्तों ability है उसके अनुसार उसको रोजगार दिया जाए कि अब हम लोग देखे हैं दोस्तों पहरे से जो लक्स रख रहे थे वह बहुत ज़्यादा रख रहे थे इसलिए थोड़ा कम अचीब कर रहे थे जैसा कि हम लोग जानते हैं हम लोग लक्स तो ज़्यादा ही रखते हैं लेकिन प्राप्त थोड़ा सा कम ही होते हैं अब दे बीजीपी की सरकार आई तो इसने जो योजना आयोग को खतम करने की बात की और इनों ने का कि अब हम 2017 से नीती आयोग होगा उसके द्वारा हम योजना बनाएंगे दोस्तों अब देखिए यहां पर दोस्तों जो बार्मी पंच वर्सी योजना थी यह काफी इंपोर्टेंट है इसके बारे में अच्छे से देखना क्योंकि यह अभी तक की सबसे लेटिस्ट हैं इसके बाद में कोई पंच वर्सी योजना नहीं हाईए क्यूंकि लास्ट्च वर्ची इस ना थी अब इसमें बजभ विखास की गई दोस्तों अधिक समावीसी आप पहले समावीसीग क्या है हम विकास ऐसा करें कि आगे भी वह विकास होता रहे यानि कि विकास करने के लिए हमें संसादनों का जब हम उपभूग करते हैं तो उन्हें भविस्ट की आबसक्ताओं को देखते हुए उनका उपभूग करना है दोस्तों कि तो यही सस्टेनबल डबलब्वेंट होत हैं और फ्रेंड 22 फंचवर्स विसना थी इसे बात कि की थे जो हमारी ठीप्र विकास तरथी उसे बनाह राकर करना और इसमें बहुत इंपॉर्टन बात तरदो बारिप विकास जय नाे ना लासट यूजनum की पांचभ सबकि रहे ना हमें लास्ट şt यह उत्योज्जl कि GDP को 8% के वराबर इसी तरह किर्सी चेत्र है दूस्तों उसे 4% के वराबर और 298 चेत्र है उसे 10% के वराबर लाना है दूस्तों गरीबी और रोजगार हैं उन्हें जो बार्भी पंच वर्सी होजना है उसके अंत तक 10% की उसमें कमी करनी है और non agriculture चेत्र है जो गैर किर्सी चेत्र है थो उन में लगभग में 50 million रोजकार उथ पन्र करने है इसी तरह जो सिक्षा चेत्र है उसको भी दूस्तो बढ़ाना है और स्वास्ट चेत्र में दूस्तो काफी important हो जाता है इसी तरह स्वास्त है दोस्तों स्वास्त में आपको ध्यान में रखते हैं जो नबजासिसू किसे कहते हैं जब उसको जनम होता है तब उसे नबजासिसू कहते हैं नबजासिसू का जनम होता है तो उसमें से सिरिफ 25 नबजासिसू की देट हो यह काफि हाई था है। इसलिए इसको कम पहले रखा गया कि इसने कम से कम 25 ही मरें इससे ज्यादा नामर पाएं तो दोस्तों काफ़ी हच्छी बात हैं कि नबजा सुच्वों के उपर काफी धिहान दिया गया इसी आतर, मात्र मुर्टु दर्भ यायन कि जब जनम के समय जो माताओं की जो माता होती है दूस्तों, उनकी प्रच्छी आता हूँ है, और साथ में इसमें प्रिजन अंदर है दोस्तों जो प्रिजन अंदर की बात की गई थी दोस्तों उसे 2.1% के करीब लेकर आना है और लिंगा अनुपाद है दोस्तों लिंगा अनुपाद किसके बीच में यह बिसे दिहान रखे दोस्तों जीरो से लेकर के छे बर्ष के जो बच्चे होते उनमें लिंगानपाथ 950 के बीश थक लिए 1050 तक लिखे आना है इसी तरह जीरो से तीन बर्ष के जो बच्चे उनमें पोशड स्यआच को बनाए रखने के लिए यह ल〜जना चलानी की बात की गई उनमें पूशर की कमी ना हो पाए इसी तरह जो ग्रामीर शेत्र है उसमें आप सरफस्टना की बात कीगी जैसे कि GDP 9% के वराबर और सकल शेत्र होता है दूस्तों उसे बढ़ाने की बात की गई 90 मिलियन हेक्टर से बढ़ा करके जैसे कि कुछ ऐसा चेत्र होता है जहां पर सचाई की विवस्ता नहीं हो पाती है कि बहां पर बरसा अधारिती गिर्सी होती है तो बात की गई थी जो अभी 90 मिलियन हेक्टर जो भूमी है तो अतलब क्या है कि वहापर बर्स के 12 महीने आबा जाही की सुब्दा पराप्त हो सके यह यह परिवान सुब्दा फैसिलिटी प्रोबाइट हो सके दोस्तों कि इसी तरह गिर्वामेट शेत्र में जो राश्टी और राज्जी है दोस्तों रोड है उन्हें टू लाइन कर나 हैं जैसे बन लेन होता है जिस पर एक बार में एक ही सवाली जा सकती है कि अर्फरोब प्रफ से पच्चिम की ओर यक माल ढुलाई गलयारी की इसमें बात कीगी जिससे इसे आपस में जोड़ा जा सके और परिया बराण और धाणिये विकास में भी दोस्तों धाणियता में भी कई लक्ष रखे गए जैसे कि पिर्ती बर्द पर येर हमें एक मिलियन हेक्टेर घूमी है उसे हरी चेत्र में बदलना है हरी चेत्र का मतलब क्या है दोस्तों बहाँ पर पेड़ पौधे बन को लगाना है दोस्तों कि उसी को हरी चेत्र बोलते है और रिन्यूबल एनर्जी है दोस्तों उसमें क्या करना है 30,000 30,000 मेगाबार्ट विजली हमें उत्पन करनी दोस्तों और 2020 तक उत्षरजन है जैसे कि जो हरित गैसिस होती है ग्रीन हाउस गैसिस होती है उनका उत्षरजन 2005 के इस तरह से 20-25% कम करना है किस से 2005 के इस तरह परमान लेते हैं 2005 का इस तरह जितना होगा एक्स होगा तो इस एक्स से हमें कम करना है कितना 20-25% कम क दोस्तों कि इसी तरह सर्विस सेक्टर में भी बैंकिंग अब हम लोगों ने दुस्तों बार्मी पंच वर्षी उजना तक सारी उजनाई देख लिए लेकिन यहां पर मैंने नोट करके लिखा है यह आपको दियान में रखना है दोस्तों और इनको याद कर लेना है एक आफी श्ते वर्ष नव Doncer इक से लेकर के चार तक जो पंच वर्षी उजनाई थी दोस्तों उसमें उत्पादन पर ज़्यादा फोकस किया गया उत्पादन जो भी लाब होगा उसके बित्रण पर जादा फोकस किया गया है यानि कि जो बित्रण हो वो समान रूप से होना चाहिए यानि कि सहरी छित्रों में, ग्रामीट छित्रों में और इसी तरह जो मध्यम बर्गें, निमन बर्गें, उच्छ बर्गें उनमें समान रूप से इस लाप का बितरण हो यानि कि बितरण हो वो सबी लोगों में समान रूप से हो ऐसा ना हो किसी एक लोग को या एक बर्क के लिए या एक चित्र के लिए जादा इसका लाप का बितरण हो जाए के तो लाप के बिद्रन में पांस से दस तक की जो 5 वर्स्य उजणा चलाए गी थी उस पर बहुत जादा फोकस किया गया इसी तरह जूसतों 11 विस्च विकास की बाद की गई और 12 वर्स्य उजणा थी इसमें अधिक समावेसी विकास के साथ में एक बड और जोर दिया गया ध यार्मी में लेकिन बार्मी में समाबेसी के साथ में समाबिसन के साथ में धाड़ेता को जोड़ दिया गया और बार्मी पंचवर्षी के योजना के बाद में इन पंचवर्षी योजना को खतम करती है कि इसके जगे पर नीति आयुग लाएगिया नीति आयुग के द्वारा इसी लक्ष को प्राप्त करने के लिए दीर कालीन विकात की एक हमें रण नीती बनानी पड़ेगी, यानि कि नीती आये हो गए, वो दीर कालीन विकात की रण नीती बनाएगा, और लेकिन रण नीती तो दीर कालीं होगी, लोंग टर्म होगी, लेकिन इसके लक्ष छोटे-छ 其實 cover करनी है।। इसमें जो लक्ष रखें गए थे दोस्तों वो अल्फकालीन और मदगालीन थे हैं। अल्फकालीन जो लक्ष थे हैं यूजनाओं के दौरा अशीब करना थे दोस्तों। और इनका समय के साथ में दोस्तों review भी होता रहता है, अगर माना जाता है, review के बक्त, अगर इसमें कुछ बदलाव करने की आबसकता होती है, तो इसमें बदलाव भी किया जाता है, तो यही नीती आयूग का एक बहुत बड़ा profit है, दोस्तों, और इसमें विकास के पक्च को इसपरस्ट किया गया। और इसमें आबसकता अनुशार संसोधन किया है। इसमें संसोधन किया जाएगा, तो इसकी दक्चता बढ़ जाएगी। और नीती आयोग ने तीन बड़ जो विकास डह्ट को पित्य้ं किया है। देख लिए हैं अब हम इसे एक साथ देखते हैं जिससे आपका जो एप्रोच है बो बन सके और आपको कैसे इसको याद करना है दोस्तों जैसे पहली पंच वर्षी उसना है उसमें सिर्फ आपको एक बात याद रचनी है कि यह उनिस से क्या बन में आई इसके बाद पांच ब इसमें एक बात और आपको यह वाली ध्यान रखनी है आप दूसरी पंच वर्षी उसना आई चपन के बाद दुबारा से दूसरी पंच वर्षी उसना तुरन से स्टाट हो जाती है उन्हें पहले में एक्रिकल्चर को फोकस किया गया था दूसरे में बेसक इंडस्ट्री को और हैबिर इंडस्ट्री को क्या कहते है फोकस किया गया दूसरों और जो दूसरी पंच वर्षी उसना थी वो पीसी महाल नोबिस का चार्च शेत्रिया मॉडल था उस पर आदार इती दूसरों और इसी दिर जो तीसरी पंच वर्षी उसना थी वो देखे दूसरी पंच वर में चली अब यहां पर आप देख सकते हैं कि इसमें फिर से किर्सी को फोकस किया गया था और जो तीसरी पंच वर्षी युजना थी ये किसी विसेष मॉडल पर आधार इतनी थी जैसे कि हम लोग देख चुके हैं और इसी समय आप देख सकते हैं 1966 का वक्त है इसी वक्त बहु में चौति ने थिसेरी पंच वर्षी की बीच में ऊचना के विच में गया तो इसी के लिए गया और दोस्तों यह वाला दोस्टों चौती ऑसके बाद को दो आहिए थी देशिती में गया पर कर i2 शेंन को पॉस्ट टाइम नीटि का संबभ MR और यहां रित प्रांधीű इसलिए बहुत इंपोर्टेंट हो जाती है बफ़र स्टॉक भी इसी से रिलेटेट है दोस्तों और 14 बड़े बैंकों करास्टी करन किया गया तो वह भी इस ते ही इसलिए बात किया दोस्तों इसके बाद अब 74 में पांच जोड़ देंगे तो हमें पांच भी पंच भर्टी योजना का टाइम परियेट पता चल जाएगा और इसी में दोस्तों पहली बार गरीब हटाव का नारा दिया गया यह इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट चीज़ें ह छो हमाब भी बात कर लें किक्या हम沒有 द्खेंड guit develop बतकर चुके हैं आब देखिये यहां पर गरीब्य पहkilा इंट प्रह नारा दीए गया दोस्तों और इसी में इसी पहले खदम कर दिया और छटी योजना प्रारम किया लेकिन क्या हुआ कुछी समय में जन्ता पार्टी के सरकार भी किया जाती है तो दूबारा से एक कौंग्रिस के दूबारा से सरकार रहा जाती है तो फिर से जो चटी योजना ती उसको喝 कर देती है अब 35 वर्षी युजना इंतर कर देती है तो इससे पहले दो जो गया होता है इसी गया को नाम देती है दूसरा योजनापकास उके तो पहला युजनापकास युद्ध के समयाए था इससे आप ध्यान रख सकते हैं दूसरा कप आया था जब कॉंग्रेस की सरगार ह लेगा और जो दोस्तों रोलिंग प्लान है इसमें जो गुर्णार जी थे और लकडबाला थे इसका संबंद किससे है रोलिंग प्लान से है दोस्तों के अब देखिए यहां पर जो चड़ी पंच वर्शी युजना आई तो इसमें आप फिर से पांच एड कर दीजा आपको चड़ी पंच वर्शी युजना का टाइम पिरेट पता चल जाएगा दोस्तों और इसमें गरीबी निवारण की वाद की गई और इसमें जादा कुछ जादा इंपॉर्टेंट नहीं है और इसमें एक इंपॉर्टेंट बात थी जो हम लोगों ने देखी थी कि जो एकॉनमी की करण की बात इसमें की गई थी और साथ में अब हम देखते हैं साथ मीं पंच वर्शी युजना इसमें फिर से 85 में पांच बचे थे तो उसने गौर्मेंट से क्या किया गौर्मेंट ने अंतररास्चे संस्तानों से लोन लिया लोन लिया तो अंतररास्चे संसादनों का दबाव आ गया तो उन्हें उनकी बादों कुछ मानना बढ़ा होगी और इसमें जो साथ में पंच वर्शी युजना थी इसम कई retro 92 की बीच में जो गौवर्मेंट के पास पैसे नहीं होतए जब पैसे नहीं होते नहीं करें तो अंतराष्य नंसताओं से हमने बात की थि उसमें लौन लिया था तो पैसे नहीं थे तो पज़ट आवंटर नहीं कर सकती थी इसलिए उसने दो साल के लिए योजना पंच वर्सी योजना इस्टार्ट नहीं कि इसलिए उन्होंने आठवी पंच वर्सी योजना थी वो 1992 में स्टार्ट की ओके अब इसमें मानव संसाधनों को बढ़ाया गया दोस्तों और जॉन मूल और सीक्चा पर काफी बल दिया एक था ऐसי आटमी पंच वर्सी योजना में होगी और परात्मी सिक्चा थी इससमारा भावी करनं की बात की इसलिए नाऊंतम पुर्सुषई नहीं 25 वर्सी योजना से camarट की अधे दिख सकते हैं जो 1992 के बाद जितनी भी पंचवर्ची यद्धी यद्ध नाया है तो आठ भी पंच बर्च्वर्ची यद्धी यद्धी युजना के बाद कोई भी गैप नहीं हो आए तो तो आपको सिर्फ दो गैब ध्यान रखने है कौन-कौन से एक आपको तीसरी चौथी पंचवर्ची योजना के बीच में जब चीन, भारत, पाकिस्तान, यूदू आता है उस समय समस्य आगी थी और दूसरा जब जनता पार्टी की सरकार आई थी उस बक्त आपको ध्यान रख लाइगे बहुत ईजी है उसके बाद में जितने भी है उन में किसी में भी यूजना आपकास नहीं आया है आप डारीक आप-पांच जोड़ते जाएंगे जैसे आप पांच पांच जोड़ते जाएंगे तो आपके लिए सभी का टाइम पीरिड मिलता जाएगा दोस्तों त नहीं थी इसमें 26 सुचकांकों को दोस्तों लागू किया गया जिससे हम नाप सके गरीबी को और मुलियंकन कर सके गरीबी स्वास, सिक्षा, महिलाओं और बच्चों के क्या कंडिसन है दोस्तों उनमें क्या दोस्तों हो रहे हैं और इसमें उच्च गुडबता पूरबक जो लोजगार था उनके सरिजन की बात की की गई थी दोस्तों कि गया और इसके साथ में 25 रखे गए जिन यृधि बारे में अभी बात कर चुके हैं दोस्तों अब हम इस वीडियो के आँप रहीं फिनिस करते हैं अगर आपको यह वीडियो फसंद आई तो लाइक करिए दोस्त होगे चलिए हम अपनी वीडियो यहां पर यह फिनिस कर से हैं